देश में केंद्रिय विद्युक प्रादिकरन, C.E.A. ने हाल ही में जल विद्युक परियोजनाओ, विशेश रूप से पंप भंधारन परियोजनाओ के विकास को गती देने की दिशा में महत्वपून कदम उठाए हैं। पंप भंधारन विभिन उचाई पर दो जल जलाशयों का उप्योग करके उर्जा भंधारन का एक अत्यदिक कुशल तरीका है। CEA ने इन परियोजनाओं के लिए एक फास्ट राक अनुमोधन तंत्र लागू किया है। इस कदम का उद्देश या अनुमोधन प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करना और अनावश्यक देरी को खत्म करना है, जिससे निजी निवेश को बढ़ावा मिले और ऐसी परियोजनाओं को समय पर पूरा करने में मदद मिले। नए तंत्र की तहट, CEA ने परियोजना अनुमोधन के विभिन चरनों के लिए सपष्ट दिशा निर्देश और समय सीमा निर्धारित की है। प्रादिकरनों से समवर्ती मंजूरी की प्रावधान भी शामिल है। पहले, डेवलपर्स को विभिन एजेंसियों से मंजूरी के एक जटिल वेब के माध्यम से नेविगेट करना पड़ता था, जिसके कारण अक्सर लंबा विलंभ होता था। हाला की, नई प्रनाली के तहट, CEA अन्य संबंदित प्रादिकरनों, जैसे पर्यावरन एजेंसियों और जल संसाधन विभागों के साथ सहयोग करता है, ताकि मंजूरी की समानांतर प्रसंसकरंग की सुविधा मिल सके। ये सिंक्रना इस द्रिष्टिकोन आवश्यक पर्मित प्राप्त करने के लिए आवश्यक समय को काफी कम कर देता है। इसके अलावा, CEA ने पंप स्टोरेज पर योजनाओं के लिए सिंगल विंडो क्लियरेंज सिस्टम पेश किया है। इसका मतलब यह है कि डेवलपर्स अब पूरी प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करते हुए एक ही पोर्टल के माध्यम से सभी आवश्यक दस्तावेज और आवेदन जमा कर सकते हैं। परियोजनाओं के लिए उप्यूक्त साइटों की पहचान करने और विकास चरणों में आवश्यक सहायता प्रदान करने के लिए राज्य सरकारों की साथ मिलकर काम कर रहा है। धनुमोधन प्रक्रिया की पेशकश करके पन बिजली में निजी निवेश को प्रोटसाहित करता है। ये एक बदले में प्रतिसपर्धा और नवाचार को बढ़ावा देता हैं जिससे अधिक कुशल और लागत प्रभावी परियोजनाओं होती हैं। दूसरे, पंप स्टोरेज परियोजनाओं का समय पर पूरा होना एक अधिक विश्वसनिय और स्थेर बिजली ग्रिट सुनिश्चित करता है। जो बिजली की बढ़ती मान को पूरा करने में सक्षम है। जो बादी के लिए एक स्थाय और विश्वसनिय बिजली आपूर्ती में भी योगदान करती है।